नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे इस खास चैनल Poonam Talk में। आज का वीडियो जो है मैंने बनाया है रितु दहिया जी के लिए, और जैसा कि सभी जानते हैं FlyingBeast चैनल अपने आप में एक जाना माना चैनल है और रितु दहिया जी की और गौरव तनेजा जी की जोड़ी को हमेशा से बहुत ज़्यादा पसंद किया गया है। लेकिन अभी फोर टू फाइव डेज से लगातार उनसे रिलेटेड काफ़ी वीडियोस वायरल हो रही थी कि वो प्रेमानंद जी महाराज जी के यहाँ जाती हैं और ये उनकी वॉइस है, ये उनका चेहरा है, और फाइनली जो है रितु दहिया जी ने इस पर अब अपना स्टेटमेंट दे भी दिया है। और उनका कहना है कि ये स्टेटमेंट स्पेशली उन्होंने हमारी यूट्यूब आर्मी के लिए दिया है, जो यूट्यूब आर्मी उनके लिए एक मोर्चा लेकर खड़ी हो गई है अपनी अपनी बातों को लेकर। अभी मैं कम्युनिटी में जो है उनका एक वीडियो लगा भी दूंगी, आप लोग उस वीडियो को देखिएगा। वो वीडियो हर उस इंसान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो लोग दूसरों के घरों में घुसते हैं ज़बरदस्ती, जो औरत को एक अबला औरत का जो टैग दे देते हैं ना, सो कॉल्ड अबला नारी। तो रितु दहिया जी ने साफ कहा है कि वो अबला नहीं है। अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी दुख होता है, कोई भी प्रॉब्लम होता है, अगर आप अपने पेरेंट्स से, आप अपने हस्बैंड से, आप अपने भाई से नहीं बता पा रहे हैं, तो आप किसके पास जाते हैं? रितु दहिया जी ने साफ कहा कि वो श्री जी के पास गई और उन्होंने अपना जो भी प्रॉब्लम था वो उनके साथ रखा, वो उनका पर्सनल था, लेकिन लोगों ने उसे पर्सनल ना लेकर इतना सारा जो है एक रायता ही मैं बोलूँगी इतना फैला दिया कि सब लोग अपने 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 मत रखने लगे। रितु दहिया जी का स्टेटमेंट बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि आप लोग जो मेरे हस्बैंड के लिए बोल रहे हैं और जैसा आप लोगों ने उन्हें आज तक देखा है, इन और आउट सारी तरीके से वो बहुत बेहतर तरीके से जानती हैं और जितना आप लोग सोच भी नहीं सकते वो उससे भी लाख दर्जे बहुत अच्छे इंसान हैं। किनके घरों में प्रॉब्लम्स नहीं होती, हर किसी के घर में प्रॉब्लम होती है। किसी की पेरेंट्स के साथ प्रॉब्लम होती है, किसी की भाइयों के साथ, किसी की बहनों के साथ, किसी की हस्बैंड के साथ, किसी की दोस्तों के साथ, हर किसी के साथ प्रॉब्लम होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हर चीज़ को सोशल मीडिया पर ही सुलझाया जाता है। अगर उनको इस तरह से अपनी सोशल मीडिया पर ही ये बातें रखनी होती तो शायद वो अभी तक अपने इंस्टाग्राम चैनल से आ चुकी होती, वो अभी तक सारी बातें ऑन सोशल मीडिया रख चुकी होती। लेकिन उनको सोशल मीडिया छोड़े हुए भी पूरा एक साल हो गया है, जैसा कि उन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया है। और उन्होंने साफ क्लियर कर दिया है कि हस्बैंड हो या वाइफ हो, आदमी हो या औरत हो, हर कोई कैपेबल होता है। और स्पेशली यूट्यूब आर्मी जिन्होंने अभी जो है रितु दहिया जी के लिए और गौरव तनेजा जी के लिए जितनी भी वीडियोस बनाई हैं, उन्होंने स्पेशल मैसेज दिया है उन लोगों के लिए कि भाई जाइए, अगर आप लोगों को लगता है तो जितनी जो घर में जो महिलाएं रहती हैं ना, उनके साथ बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, आप जाकर उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कीजिए।
क्योंकि वो अपनी बच्चियों को पालने के लिए कैपेबल हैं। वो एक बहुत अच्छा जॉब है उनका, वो किस तरीके से क्या है वो सब बहुत अच्छे से मैनेज कर सकती हैं। लेकिन आज लोगों ने सोशल मीडिया को इतना गंदा बना दिया है कि जो लोग अपनी बातें नहीं भी रखना चाहते ना, उन लोगों को मजबूर कर दिया जाता है। आज सुबह ही मैंने अलका जायसवाल जी को लेकर वीडियो डाला था, उस वीडियो में भी मैंने यही कहा था कि प्लीज़ किसी को अपने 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 हिसाब से कोई रिएक्शन मत दो, अपने हिसाब से कमेंट मत करो। आपको क्या पता सामने वाला किस दर्द से गुजरा है, सामने वाले ने कितनी चीज़ें फेस की है, सामने वाला किन किन प्रॉब्लम से गुजरा है, आप लोग कुछ नहीं जानते हो। और उन्होंने साफ क्लियर कर दिया है, अगर उन्होंने जो बातें थी वो अपने भगवान के आगे रखी, उन्हें आप लोगों की ज़रूरत है ही नहीं। आज उन्हें शायद कोई बात बुरी लग गई और यहाँ रितु जी को कोई बात बुरी लग गई, आने वाले समय में वो दोनों साथ भी होंगे। लेकिन ये सोशल मीडिया इतना गंदा कर देता है कि कोई रिश्ता अगर बनता भी होगा ना तो हमेशा बिगड़ता है। और मेरे कितने सारे लोग हैं जो ये वीडियो देख रहे होंगे ना, इनमें से काफ़ी लोग होंगे जिनको मैंने हमेशा रोका है कि आप अपने घर की बात एटलीस्ट सोशल मीडिया पर मत लेकर आओ। लोग क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं, उनको बोलने दो, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन आप लोग किसी के कहने पर आप अपनी शांति भंग मत करो। बहुत मतलब ऐसी चीज़ें रही हैं, जब पारस ठकराल जी के समय भी मैंने जो है यही वीडियो बनाया था कि प्लीज़ आप लोग अपनी पर्सनल बातें अपने घर में ही सुलझाओ, ये बातें सोशल मीडिया पर आकर और ज़्यादा तड़का बहुत ज़्यादा फैल जाता है रायते की तरह, ये चीज़ें ठीक नहीं हो सकती। लेकिन आज लोगों ने, कुछ लोगों ने इसको एक गलत रूप दे दिया है। आज अगर अ, किसी के भाई ने कुछ कहा तो सोशल मीडिया, किसी के पति ने कुछ कहा तो सोशल मीडिया। अगर आजकल जो है बहुत सारे ऐसे हम लोग चैनल्स देख रहे हैं, कोई जो है इतना सारा अर्न करने के बाद, हम सब जानते हैं यूट्यूब से कितना आता है कितना नहीं आता, सब कुछ हम लोगों को पता है, बहुत अच्छे से सबको पता है। और इवन आज किसी से नहीं छुपा यूट्यूब पे कितने व्यूज़ पे कितना क्या आता है, लेकिन फिर भी लोग अपने आप को अबला बताते हैं। तो अबला वो हैं जो बेचारी घर में बंधी हुई हैं, जो घर से बाहर भी नहीं निकल पाती हैं। आज उनके साथ अत्याचार भी हो रहा है और वो जीवन में कुछ करना चाहती पर नहीं कर पा रही हैं। लेकिन आज लोग सिर्फ और सिर्फ व्लॉग्स ऐसे ही बनाते हैं कि हाँ इस चैनल पे ये बहुत फेमस चैनल है और अगर इसका पर्सनल चीज़ें आ गया अब तो इस पर वन टाइम में दस वीडियो बना दो, उसके बाद पता चला मामला सॉल्व हो गया। तो भाई बेटर है कि पहले ही बहती गंगा में हाथ धो लो। मेरा वीडियो भी आ सकता था FlyingBeast और रितु जी को लेकर, लेकिन नहीं आया। रीज़न ही यही था, क्योंकि जो चीज़ें अभी तक उन्होंने ही अनाउंस नहीं की तो हम लोग कैसे बोल सकते थे। ऐसा नहीं है कि हमसे भी गलती हुई, हमने भी सबक लिया है, इसीलिए उस सबक को आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें हमारी लाइफ में भी ऐसी हुई है कि हमने इधर से सुना और हमने फटाफट फटाफट बोल दिया, हमने उस चीज़ की जांच पड़ताल ही नहीं की।
जो कि बहुत गलत होता है। और आज उसी चीज़ का सबक है कि आज मैं आप सब लोगों को सिर्फ यही बोलना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप लोग किसी की पर्सनल लाइफ में जब तक मत घुसिए जब तक वो खुद नहीं चाहते। और पहली बात तो सोशल मीडिया पर ये सब आना ही नहीं चाहिए कि मेरा उसके साथ, मेरा इसके साथ, मेरे पति ने, मेरे भाई ने, आज उसने उससे शादी कर ली, आज उसने उसको छोड़ दिया। भाई साहब इतना गंदगी हो गया कि आज हम बच्चों को सोशल मीडिया पर चैनल दिखा ही नहीं सकते। पता नहीं मुझे मतलब कभी-कभी ऐसा लगता है क्या उनकी फैमिलीज़ नहीं होती, क्या उनके आगे पीछे कोई नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब ही है कि बस व्यूज़ आना चाहिए, पैसा आना चाहिए, बाकी तो इज्जत विज्जत सब इसकी चद्दर बना के, पैसों की चद्दर बना के, पैसों की इज्जत बनाकर हम लोग ढक लेंगे। ये सोशल मीडिया पर इतना गंदा हाल हो चुका है इस समय, कोई शर्म ही नहीं रही अब सोशल मीडिया पर। पहले घर की बातें ज़रा सा पड़ोसियों को भी पता चलता था तो इतना हो जाता था कि यार आंखें कैसे मिलाएं, और अब तो दुनिया ने पूरे सोशल मीडिया पर गा दिया है। और काफ़ी लोग तो मैंने ऐसे देखे हैं, मतलब दो दो साल पुरानी बातें जो है सोशल मीडिया पर लाकर सोचिए रख रहे हैं। मतलब शर्म आना चाहिए कि आप अपने आप को सिर्फ सही साबित करने के लिए आप कैसे दो दो तीन तीन साल पुरानी बातों को आप सोशल मीडिया पर लाकर रख रहे हैं। घर की बातें हैं, घर के परिवारों के बीच में ही सुलझाई जानी चाहिए। आप सिर्फ ये सोचते हैं कि हम ये बताकर हम सहानुभूति बटोर ले, बेचारा जिसकी जो बेइज्जती हो, जिसके लिए जो सोचना है सोचो तो अच्छा है, अगर वो दूसरे लोग सोचेंगे तो हमें इससे आत्मसंतुष्टि मिलेगी। लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि आप लोग अपने कर्मास खराब करते हो और कुछ भी नहीं करते हो। क्या हमारे साथ हमारी फैमिलीज़ में प्रॉब्लम नहीं होंगी या नहीं रही होंगी? सबकी फैमिलीज़ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है। हर औरत से पूछ लो, हर औरत की अपनी एक कहानी होगी। सौ में से निन्यानवे जो लेडीज़ है ना, उनके साथ प्रॉब्लम्स होंगी, उतने ही आदमियों के साथ भी प्रॉब्लम होगी। लेकिन कौन हर चीज़ को सोशल मीडिया पर रखे? फिर तो मुझे लगता है कि 24 घंटे के लिए भाई पूरा लाइव चलना चाहिए, 48 घंटे, 24 घंटे, और मैं तो कह रही हूँ बहत्तर घंटे पूरा लाइव चलना चाहिए। घर की एक एक चीज़ होनी चाहिए। फिर क्यों बेडरूम, फिर क्यों टॉयलेट, सब एकदम सोशल मीडिया पर होना चाहिए। मेरे को तो लगता है आने वाला समय इतना ही वल्गर हो जाएगा। तो प्लीज़ इन सब चीज़ों से बचें और इन चीज़ों को कुछ इन्फ्लुएंसर बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं, मत कीजिए आप लोग। तो इतने ज़्यादा व्यूज़ आप लोगों के चैनल्स पर जाते हैं, बच्चे भी देखते हैं, बड़े भी देखते हैं, बूढ़े भी देखते हैं। अगर किसी की सोच अच्छी भी होगी तो वो भी बिगड़ जाती है आप जैसे लोगों का चैनल देखने के बाद। और गाइस प्लीज़ ये सहानुभूति जो कुछ चैनल्स हैं, मैं अभी बोलना नहीं चाहती हूँ, लेकिन समय आने पर मुझे मौका मिला तो मैं इन चैनल्स का बाकायदा नाम लूँगी। मैं जानती हूँ कौन चैनल कितना जो है अपने आप को सहानुभूति दिखाने की कोशिश कर रहा है, कौन चैनल है जो अपने आप को कुछ एक अलग ही प्रिटेंड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग ऐसा मत करो गाइस।
एक औरत है ना, चाहे एक औरत हो चाहे एक आदमी हो, आप अगर अपने पैरों पर खड़े हैं ना, तो आप अगर रोज़ रोज़ ये बोलेंगे ना हम नहीं, हम तो ऐसे, हम तो वैसे, तो फिर ना ऐसा ही होगा। अरे अपने दम पर बनाइए, अपने दम पर काम कीजिए। भगवान ने अगर आपको ये टैलेंट दिया है तो आप अपने दम पर सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ किसी को बदनाम करके नहीं। किसी को बदनाम करके अगर आप कहेंगे ना तो ज़िंदगी भर आप खुश नहीं रह पाएंगे। सीरियसली बता रही हूँ, बिल्कुल खुश नहीं रह पाएंगे। एनीवे, I hope कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। मेरे सच में मेरे जो शब्द होते हैं ना वो कड़वे ज़रूर होते हैं, पर भाई हमारे सच्चे शब्द होते हैं, हमारे दिल से निकलते हैं। हम कभी भी ऐसा नहीं है कि बातों को बनाकर हमें बोलना नहीं आता। मैं हमेशा बातों को वही बोलती हूँ जो रियलिटी होती है। अगर किसी को बुरा लगता है तो देखो मैं कुछ नहीं बोल सकती, लेकिन गाइस किसी के लिए कुछ भी बोलने से पहले, किसी की पर्सनल लाइफ में जाने से पहले सौ बार सोच लो। हमारा बहुत ही आजमाया हुआ नुस्खा है ये, जो बहुत गलत साबित होता है बाद में जाके। Thank you.